नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अंसुमन नायक और आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है इंडियन डिफेंस निउज के डिफेंस टॉक स्रीज में जहांपर हम रोज नयने डिफेंस अपडेट्स के बारे में बात करते हैं तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो सु सब्मरीन को खरीदने का प्लान किया जा रहा है और इसके पीछे प्रोजेक्ट 70Y के डिले होना एक मेजर कारण है और अवी सीधे तोर पर AIP सिस्टम से क्यूप करके तीन अडिशनल कलवरी क्लास के सब्मरीन को खरीदने का प्रॉपजल दिया जा रहा है इसे विच फ्रां और पर एटक्स सब्मरीन को बनाने की यानिकी एसेशन्स को बनाने की कोशिस कर रहा है लेकिन इसमें इस्तमाल होने वाली जरूरी टिक्नॉजी अभी भारत के पास मौजूद नहीं है तो इसमें फ्रांस भारत को मदद करना चाहता है फ्रांस का कहना कि वह भर्जील को जि सब्सक्राइब करने के लिए रियक्टर पहले से भारत डेवलप कर रहा है और यह टेक्नोजी हमारे पास पहले सही मौझूद है तो इसमें हमको किसी और से मदद लेने की ज़रूरत नहीं है लेकिन बाकी सब्सक्राइब को फ्रांस भारत को उफर करना चाहता है अभी व्रज में 190 मेगवेट की रियक्टर का इस्तमाल करना चाहता है जो कि ब्रजिल के सब्मरीन के मुकाबले कई गुना ज्यादा पाउरफल होने वाले 2015 से हमारी वार्शिफ डिजाइन बीरो की तरफ से एक इंडिजनस एससें को बनाने की कोशिस किया जा रहा था लेकिन अभी अगर फ्रांस अपनी बेराकुटर क्लास की सब्मरीन की डिजाइन को ही पूरी तरीके से भारत को आफर करता है तो ये भारत की काम को काफी अतक असान करने वाला है और हम सीधे तोर पर इस डिजाइन को बेस करके अपनी निक्लियर पावर सब्मरीन को बनाने की कोशिस कर सकते है जिसे हमारा काफी सारा time बढ़ सकता है अगला update भारत और US के तरफ से है पिछले कुछ सालों में भारत और US के भी जो defense relation थे वो काफी अतक बैतर हुए और US के साथ अभी हमारा जो defense कारवार है वो काफी अतक बढ़ चूखा है लेकिन आज भी भारत Russian Defense Equipment को सबसे जादा मात्रा में इस्तमाल करता है और ये चीज़ US को पसंद नहीं आता है और कई बार US की तरब से भारत को Russian Defense System को खरीने से मना किया गया और उसकी Alternative को भारत को आफर किया जा रहा है और फिर अलग-अलग तरीके से बो लोग इसको रोक इससे जरूरत है और इस सिस्टम को भारत क्यों खरीना चाहता है और उसके बाद US की तरब से अपनी Patriot System को एक Alternative के तोर पर भारत को आफर किया गया था लेकिन ये दोनों सिस्टम भारत को पसंद नहीं आया थे और इसी वज़े से US को पता चल गया था कि भारत को अभी एक Long Range Air Defense System की जरूरत है या Missile Defense System की जरूरत है तो भारत अभी ऐसी एक सिस्टम को खरीदने की कोशिस कर रहा है जो कि उनकी Patriot System या Third System पूरा नहीं कर सकता और इसी वज़े से अभी वो भारत के साथ Jointly एक Air Defense System को Develop करने के वारे में सोच रहे हैं और यह जो नई Air Defense System होने वाला है जिसको भारत और यूएस साथ मिलकर Develop करना चाहते हैं यह एक Hybrid Air Defense System होने वाला है और यूएस के स्टेट्मेंट के मुताबर यह रेशन सिस्टम के मुकाबले भारत को भहतर Air Defense के प्रोवाइट करने वाले हैं अब यह बात कर तो भारत खुद भी अपनी Air Defense System को Develop कर रहा है जो क Air Defense System के साथ मिलकर काम करने वाले हैं लेकिन देखने वाली बात यह कि अभी यूएस की तरफ से इन सभी का एक बहतर Alternative को किस तोर पर भारत को Offer किया जाता है अगला Update इंडियन नेवी की तरफ से अभी हम इंडियन नेवी की दो Major Pending Project के बारे में बात कने वाले हैं इनमें से एक प्रोजेक्ट को 2015 में स्टार्ट किया गया था और दूसरी प्रोजेक्ट को 2018 में स्टार्ट किया गया था लेकिन अभी तक ये दोनों प्रोजेक्ट आगे नहीं बड़बा और कम्पीट नहीं हुए अब इनके बार में डीटेल में बात करें तो 2015 में सबसे पहले इंडियन नेवी के लिए 6 modern missile कोवेट्स को बनाने का प्लान किया गया था जिनका displacement करीब 2800 टन के आसपास होने वाली थी और इसमें जो primary weapon लगने वाले थे वो anti-ship missile होने वाले थे और हर एक warship में 8 surface to surface और surface to missile मौझूद रहने वाले थे most probably इन सभी vessel में ब्रम्होस missile को ही equipped किया जाने वाला थे और ये size में compact और छोटे होने की वज़े से इनका speed बहतर होने वाला था और इनकी RCS कम होने वाली थे जिस वज़े से दूस्मन को surprise attack करने के लिए vessel काफी काम आ सकते थे और 1971 में SI vessel की मदद से भारत की तरफ से कराची पोर्ट के उपर हमला किया गया था लेकिन आज तक ये प्रोजेक्ट फाइनल नहीं हो रहा है और अभी आगे नहीं बढ़ पा रहा है इसके बाद एक और प्रोजेक्ट को 2018 में भी इसू किया गया था और इसमें नेक्स जेनरेसिन आफसोर पेट्रोल वेसल को खरीदने का प्लान किया गया था इन वेसल को आम तो पर कोस्ट लेजिन में अगला अपडेट एक मिक्स अपडेट होने वाला है जिसमें हम आज की डिफेंस एक्विशन काउंसल की मीटिंग में सबसे पहले तो आज डिफेंस एकस्षन काउंसल की तरप से इंडिया नेवी के लिए एक मेजर प्रोजेट को संक्षन किया गया जिसमें इंडियन निवी के लिए मैटम हेलिकॉप्टर को खरीदने के लिए डिफेंस मिनिस्ट्री की तरब से एक एक सेटेंस अब नेसुसिटी को इस्सू कर दिया गया लेकिन लाइट यूटिलिटी हलिकॉप्टर की कैटेगरी में अभी कितने हलिकॉप्टर खरीदे जा सकती ये क्लियर नहीं किया जा रहे है इसके बाद आज इंडियन आमी के लिए भी डिफेंस एक्विशन काउंसिल की तरफ से एक बहुती बड़ी अनॉंस्मेंट किया गया है और इसमें इंडियन आमी के लिए 80 जीस को खरीदने के क्लियरंस दिया जा चुक है अगला अपडेट ही बहुती सौकिंग अपडेट होने वाला क्योंकि इस अपडेट में दोनों तेजस और जेए 17 इन्वाल होने वाले आप सभी जानते हैं कि इस तरीके से भारत और पाकिस्तान के बीच नहीं बनता है ठीक वैसे ही जब भी हम तेजस के बारे में या जेए 17 के बारे में बात करें तो मामला थोड़ा गरम हो जाता है आप सभी को पता होगा कि अभी अर्जेंटिना की तरफ से लाइट को खरीदने के लिए टेंडर को फ्लोट किया गया था जिसमें वो एक लाइट वेट फार्टर की तलास कर रहे थे अब इस टेंडर में भारत की तरफ से अपनी तेजस को उफर किया गया था लेकिन जो मेन राइवल था वो तेजस और जेव 17 के बीची चला था अब इसमें तेजस थोड़े नेगडिव साइड में था क्योंकि इसमें इस्तिमाल होने वाली UK सीजेक्शन सीट और एड़ोम सेक्शन की वज़ेस अर्जेंटिना खुस नहीं था क्योंकि अर्जेंटिना क को सेलेक्ट करने वाले हैं कि अर्जेंटिना की आर्जेंटिना की अर्जेवस उसमेंटिन की तरफ से कांफर्म नहीं था तो आगे चल गई पता चलने वाला किसेटिना में एक्च्वalций क्या सक्षोट होने वाला أė양 क्या सच में अर्जेंटिना की तरफ से जेव 17 को खरीदा जाने वाला है फिर कोई और फाड़ जेट को खरीदा जाने वाला है तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही मिलता हूं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए जाहन बंदे मातरव